बहाली में फर्जीवाड़ा का जखीरा और उधर भटक रहे तमाम जायज शिक्षक अभ्यर्थी। नमस्कार, आदाब और दिल से प्रणाम आप तमाम शिक्षक अभ्यर्थियों के साथ साथ आप तमाम दोस्तों और आप तमाम विद्वान शिक्षकों को। मैं हूं एस के चौधरी। साथियों, एक बार फिर से मैं हाजिर हूं आप सभी के बीच बिहार शिक्षक बहाली से जुड़ी फर्जीवाड़ा के उद्भेदन का खुलासा करने को लेकर। इससे पहले कि इन बिंदुओं को हम शुरू करें, जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल susatya vachan को सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो कृपया सब्सक्राइब कर लेंगे। साथियों, आप सभी अवगत है कि इन दिनों बिहार में बीपीएससी TRE 2 के अंतर्गत तमाम चयनित अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र प्रदान करने की प्रक्रिया जारी है और इस बार TRE 1 के अंतर्गत हुए फर्जीवाड़ा को देखते हुए तमाम कई जिलों ने यह नीति अपनाई है कि नियुक्ति पत्र प्रदान करने के क्रम में ही तमाम अभ्यर्थियों की पहचान कर ली जाए और उनके अंगूठे का मिलान भी कर लिया जाए। इसी क्रम में बिहार के कटिहार जिले के अंतर्गत एक शिक्षक अभ्यर्थी जिनका नाम ओंकार नाथ था, वे मूल रूप से मधुबनी जिले के निवासी थे और वे कटिहार जिले के अंतर्गत अपना चयनित विद्यालय का नियुक्ति पत्र प्राप्त करने पहुंचे, तब उनके फोटो मिलान के क्रम में उन पर शक तमाम पदाधिकारियों को गहरा गई। इसी क्रम में जब अंगूठे का मिलान भी किया गया तब जाकर उनके अंगूठा का मिलान भी नहीं हो पाया। साथियों, जब उन पर शक मंडराया तब उन्हें नियुक्ति पत्र प्रदान करने से वंचित कर दिया गया। इसी क्रम में जब ओंकारनाथ से ये बातें पूछताछ की गई कि आखिर उनका अंगूठा का मिलान नहीं हो पा रहा और ना ही उनके तस्वीर मिल रहे हैं, तब ओंकारनाथ ने बताया कि परीक्षा फॉर्म भरने के उपरांत ओंकारनाथ मुंबई शहर कमाने के उद्देश्य से चले गए थे और इसके बदले में ओंकारनाथ के एक दोस्त ने परीक्षा में सम्मिलित हुआ और उसने सफलता प्राप्त की। और जब ओंकारनाथ को इसकी सूचना दी कि अब उनको विद्यालय आवंटित हो गया है, तब जाकर मुंबई शहर से बिहार के कटिहार जिले पहुंचे ओंकारनाथ और नियुक्ति पत्र पर्दा प्राप्त करने कार्यालय पहुंच गए। तो साथियों, अंतिम रूप से ओंकारनाथ के पूछताछ के बाद उनकी मेडिकल की जांच की गई है और उन्हें जेल भेज दिया गया है। साथियों, इतना ही नहीं, उधर मुजफ्फरपुर जिले के अंतर्गत एक बार फिर से बीपीएससी TRE 1 के अंतर्गत फर्जीवाड़ा का उद्भेदन हुआ है। इसी क्रम में शिक्षक शशि भूषण कुमार, जो कि TRE 1 के अंतर्गत 1 टू 5 के शिक्षक थे, वे फर्जीवाड़ा से नियुक्त हुए थे और उन्हें भी जिला शिक्षा पदाधिकारी मुजफ्फरपुर द्वारा सेवा से बर्खास्त कर दिया गया है। उसका प्रमुख वजह यह है कि TRE 1 के अंतर्गत जब तमाम अभ्यर्थियों के थंब इंप्रेशन की मिलान चल रही थी, इसी क्रम में वे अभ्यर्थी शशि भूषण कुमार सम्मिलित नहीं हुए और जब पत्र के माध्यम से उन्हें पूछा गया कि आखिर आपकी उपस्थिति क्यों नहीं हुई, तो उन्होंने आनन फानन में आकर जिला शिक्षा पदाधिकारी के नाम से एक त्याग पत्र भेज दिया, जिसके बाद जिला शिक्षा पदाधिकारी ने उसे स्वीकार नहीं करते हुए उसे दोषी मानते हुए फर्जीवाड़ा के आरोप में सेवा से बर्खास्त कर दिया। इतना ही नहीं, दो अन्य भी अभ्यर्थी थे जिन्होंने थंब इंप्रेशन के मिलान में अनुपस्थित थे और उन्हें भी दोषी मानते हुए अंतिम रूप से सेवा से बर्खास्त कर दिया गया है। तो साथियों, इस क्रम में हम आपको बता दें कि निश्चित रूप से फर्जीवाड़ा थमने का नाम नहीं ले रहा और टीआरई 1 में तो खुलासा हुए ही, टीआरई 2 में भी फर्जीवाड़ा का खुलासा होना शुरू हो गया है। इतने के बावजूद आज वैसे जायज अभ्यर्थी हैं जो दर दर की ठोकरें खा रहे हैं और इधर उधर भटक रहे हैं, परंतु ना ही शिक्षा विभाग की उस पर नज़र है और ना ही बिहार सरकार की कोई सूझबूझ है। साथियों, इसके क्रम में हम बता दें कि सबसे पहले टीआरई 3 के अंतर्गत वैसे अभ्यर्थी जो आशा लगाकर बैठे थे टीआरई 3 का रजिस्ट्रेशन करने और फॉर्म भरने को लेकर, लेकिन उनके सामने पानी फिरता इस रूप में नजर आ रहा है कि अभी तक रिक्तियों की संख्या नहीं जारी की गई है। आखिर तमाम अभ्यर्थी कैसे जिलों का चयन करेंगे और तमाम अभ्यर्थी कैसे किस किस कोटि में आवेदन करने हैं, वो कैसे इसका निर्धारण कर पाएंगे, ये तो सोचने वाली बात है। जब आप जान चुके हैं साथियों कि शिक्षक अभ्यर्थी तमाम जिलों का चयन रिक्तियों के आधार पर ही करते हैं और किन-किन विषयों में उन्हें परीक्षा फॉर्म भरने हैं, जब तक उनकी रिक्ति नहीं देखती तब तक वे फॉर्म फिलअप नहीं करते हैं। तो ऐसे में एक तरह से कह दिया जाए तो तमाम जायज अभ्यर्थियों को भटकने के लिए छोड़ दिया गया है और ठोकरें खाने के लिए छोड़ दिया गया है। ऐसा क्यों किया जा रहा है ये तो वक्त बताएगा, लेकिन इसके क्रम में आगे हम आपको बता दें कि टीआरई 3 के अंतर्गत वैसे भी अभ्यर्थी आज की तारीख में भटक रहे हैं जो कि आयु सीमा से वंचित हो गए हैं। आप सभी अवगत हैं दोस्तों कि टीआरई 1 और टीआरई 2 के अंतर्गत तमाम अभ्यर्थियों को कुछ ऐसे विषय थे जिसमें 4 वर्ष से लेकर 10 वर्षों तक की आयु सीमा में छूट प्रदान की गई थी, परंतु टीआरई 3 को जहां सप्लीमेंट्री एग्जाम का रूप दिया गया है, वहां टीआरई 1 और 2 के प्रावधान को हटा दिया गया है। तमाम अभ्यर्थी आज मायूस बैठे हैं कि उनकी डिग्रियां बेकार हो जाएगी और उनकी जिंदगी बर्बाद हो जाएगी। इस क्रम में सरकार और शिक्षा विभाग को सोचना चाहिए कि हो न सके ये तीसरा अटेम्प्ट है और ऐसे में अगर उनके आयु सीमा में छूट नहीं दी जाती तो निश्चित रूप से उनके तमाम डिग्रियां बेकार हो जाएगी और उनकी ज़िंदगी बर्बाद हो जाएगी। तमाम अभ्यर्थी आज आंदोलनरत हो रहे हैं, तमाम अभ्यर्थी आज दर दर की ठोकरें खा रहे हैं। कम से कम उन अभ्यर्थियों पर दर्द दिखाना चाहिए शिक्षा विभाग को और बीपीएससी को। और हम अपने इस वीडियो के माध्यम से यह मांग करते हैं कि जिस प्रकार टीआरई 1 और टीआरई 2 के तहत तमाम अभ्यर्थियों को आयु सीमा में छूट प्रदान की गई थी, कम से कम एक बार ऐसे अभ्यर्थियों को एक बार छूट अवश्य देनी चाहिए और तमाम अभ्यर्थियों को अपने सपने सजो का मौका दिया जाना चाहिए। साथियों, इस क्रम में हम आपको आगे बता दें कि वैसे तमाम जायज अभ्यर्थी जो आज दर दर की ठोकरें खा रहे हैं, उसमें है सप्लीमेंट्री रिजल्ट के आशावान अभ्यर्थी। आखिर ये गलती किसकी है? अगर टीआरई 2 के तहत भाषा अर्हता लागू किया जा चुका होता तो आज शायद सप्लीमेंट्री रिजल्ट के आशा रखने वाले तमाम अभ्यर्थियों को भटकना नहीं पड़ता। उसका प्रमुख दोषी है शिक्षा विभाग और दोषी है बीपीएससी। परंतु तमाम अभ्यर्थियों की आशाएं आज भी समाप्त नहीं हुई है और अभ्यर्थी आशा लगाकर बैठे हैं कि आज हो या फिर कल हो, सप्लीमेंट्री रिजल्ट अवश्य जारी किए जाएंगे। ये पेच फंस चुकी है शिक्षा विभाग की ओर से, लेकिन सरकार की भी इस पर नजरें नहीं जा रही है। हम आपको बताते चले साथियों कि बिहार के तमाम नेताओं द्वारा भी ये बयान जारी किया गया है कि सप्लीमेंट्री रिजल्ट अवश्य जारी किया जाएगा। इस आधार पर भी तमाम अभ्यर्थी आशा लगाकर बैठे हैं और इस आशा में बैठे हैं कि आखिर तमाम नेताओं की बात कहां तक सही साबित होती है, ये हम अभ्यर्थियों को भी देखनी है। साथियों, इस क्रम में आगे हम बता दें कि वैसे अभ्यर्थियों का दर्द आप सुनेंगे तो आपके भी रूह कांप जाएंगे। आज के तारीख में वैसे अभ्यर्थी जो डेट ऑफ बर्थ से छट गए हैं, एक नंबर से छट गए हैं और टीआरई 3 के अंतर्गत उनकी आयु सीमा समाप्त हो चली है। आखिर क्या होगा ऐसे अभ्यर्थियों का? आखिर कौन देखेगा, आखिर कौन सुनेगा इनके दर्द को? सोचने वाली बात है। हम अपने इस वीडियो के माध्यम से ये कहना चाहेंगे तमाम अभ्यर्थियों को पहले कि बीपीएससी को अभी तक शिक्षा विभाग द्वारा सीटों की संख्या उपलब्ध नहीं कराई गई है और जहां तक खबर आ रही है कि सप्लीमेंट्री रिजल्ट का आदेश सरकार की ओर से कब जारी किया जाए, इसका भी आशा शिक्षा विभाग को है। इसी क्रम में शिक्षा विभाग ये उधेड़बुन में बैठी है कि कहीं दबाव सरकार की ओर से आ जाए सप्लीमेंट्री रिजल्ट जारी करने को लेकर, तब हम रिक्तियां को कैसे काट सकेंगे, इसीलिए विलंब हो रही है।
सप्लीमेंट्री रिजल्ट में और रिक्तियां जारी करने में। साथियों, आप सभी आशावान है, हमें आशा ही नहीं विश्वास है कि सरकार आपकी बातों को सुनेगी और शिक्षा विभाग जो सप्लीमेंट्री रिजल्ट को रोक रखी है, निश्चित रूप से उस पर संज्ञान लेते हुए आपके सप्लीमेंट्री रिजल्ट जारी की जाएगी। साथियों, हमारे इस वीडियो को लाइक करेंगे और इस तमाम बिंदुओं पर आप सभी का क्या कहना है आप कमेंट में अवश्य बताएंगे। हमारे इस वीडियो को तमाम दोस्तों के पास शेयर कर देंगे। हम फिर मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए कहते हैं जय हिंद, जय भारत।